हाई दोस्तों कैसे हैं आप सब आज की वीडियो हैं हाउ टो यूज आयू डिप पोर क्लिंजिंग मिल्क इसके बारे में तो मैं आप से शेयर करूंगी एट यूजेज आफ दिस प्रड़क्ट तो आठ तरीके आपके साथ शेयर करूंगी तो चलो जल्दी से शुरू कर लेते आज की वीडियो और मैंने जो प्रिवियस वीडियो बनाया था इसके रिव्यू के बारे में आप उसको जरूर देखो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी और इधर उधर आइकट पे भी कही दे दूंगी आप चेक कर लेना जरूर तो चलो जल् पॉइंट है आप इसे अज अमेक अप रिमूवर इसके लिए मैं हातों में थोड़ा सा काजाल और लिप लाइनर लगा के दिखा रही हूं कि कैसे इतने आसानी से मेक अप को रिमूव करती हैं आपको हातों में थोड़ा सा लेना है इसके साथ आप कोई भी कॉटन या आपको क्या करना है थोड़ा सा हातों में लेना है जितना आप चाहो फिर इसको हातों में लेकर अच्छे से मसाज कर लेनी है यह आपकी हातों की मॉशराइज भी करेगी और सौफ्ट भी बना देगी और अगर आपके पास टाइम नहीं है मेनिक्यूर करने के लिए तो आप मे कर सकते हो इसके साथ और इसके साथ भी प्लास पॉइंट ए है कि आप इसे पेडिक्यूर करने के टाइम पे भी क्लीजर के तरह इस्तमाल कर सकतो हो मैंने दो वीडियो बनाया है हिंदी में एंड इंग्लिश में मैं लिंक उपर दे दूंगी आईकर्ट पर चेक कर लेना थर्ड जो पॉइंट है आप आपकी जो पियर्सिंग है उसके आसपस सारी डर्ट को रिमुव करने के लिए इसका इस्तमाल कर सकते हो आराम से क्योंकि ये सारी डर्ट को रिमुव कर देगी तो अभी आप देख सकते हो यहापर है मेरी छोटी बेहन जभी भी मैं उसको बोलती बहुत मज़ा आता है तो जैसे कि उसने अभी तक नहीं कराया है फिर भी आपको दिखाने के लिए आप देख सकते हो थोड़ा सा cleansing milk मैंने लेके अपने जिधर भी कराया है piercing नीचे उपर बहुत सरी जगह हैं बहुत सरी जन बहुत सरी जगह करते हैं तो आप जिधर भी करते हो आप उस जगह पर अच्छे से मसाज कर लो ताकि आसपास की सारी डर्ट रिमूव हो जाए फोर नंबर जो पॉइंट है आप इसे फेस्वाश की तरह इस्तमाल कर सकते हो इंटर सीजन में अगर आपकी ड्राइ स्किन है तो तो आप इसको इ ऐसे आप किया कर सकते हो मॉर्निंग टाम पे अप क्लींजिंग इस्तमाल कर सकते हो आप से स्किन मॉशराइज बहुआ आप एस्तमाल कर सकते हो एकर च्राइज से तो यहां पर भी मै lagi ज़रूर इसकी सुन को prag 006 Gegen gray Natalie आफ वर ससकते ही तो इसे वी इसे पौइंट और इसे एल पहन की मदद ले रही हूँ, तो यहाँ पर मैं हातों में थोरी सी आयूर क्लिंजिंग मिल्क को लेके अच्छे से मसाज करूंगी, यह आपकी इल्बोस को अच्छे से मॉस्चराइज करेगी और डार्कनेस भी कम हो जाएगी इससे, सिक्स नमबर जो पॉइंट है, आप इसे मसाज क्रिम के बतले इस्तमाल कर सकते हो, अगर आपकी मसाज क्रिम खतम हो गई है, तो आपकी पस बहुत अच्छा आप्शन है, आप आयूर का इस्तमाल कर लो, सिर्फ नमबर जो पॉइंट है, आप इसे फेशियल शुरू करने से पहले, ऐसे क्लिंजर की तरह इस्तमाल कर सकते हो, बहुत आसानी से, आपको सिर्फ हातों में थोड़ा सा आयूर क्लिंजिंग मिल्क को लेना है, फिर आपकी पूरी फेस पे इसे लगा के, फिर आपको थ क्लिंजर की तरह इस्तमाल करो तो, एट नमबर जो पॉइंट है, आप इसे डाबॉल क्लिंजिंग की तरह इस्तमाल कर सकते हो, डाबॉल क्लिंजिंग का मतलब है, आपको दो बार क्लिंज करनी है आपकी फेस को, तो यहापर आपने अगर बहुत जादा मेक अप किया है, आ कि आप ऐयूर का इस्तमाल कर सकते हो इससे आपकी से हेवी मेक अपडिकल रिमॉफ हो जाएगी जो भी waterproof bout है फिर आप इसके बाद आप क्या कर सकतो тो कोई भी face वँस्तमाल करते हो और कर सकते हो या फिर बेस़न का भी स्तमाल कर सकते हो तो मैंने यहाँ पर आपको थ्री स्टेप दिखाया है, पहला जो है ओलिव ओल, फिर आयूर, यह दोनों से आपकी मेकप रिमूव हो जाएगी अच्छे से, फिर आप बेसन और या फिर फेसवाश का भी इस्तमाल कर सकते हो, यह है डाबूल क्लिंजिंग प्रोसीडियोर, या फिर आप सिर्फ आयूर और फेसवाश का भी इस्तमाल कर सकते हो, आईकट पे मैं लिंक दे रही हूँ, ओलिव ओल को कैसे मेकप प्रिमूवर की तरह इस्तमाल करना है, और बेसन को कैसे फेसवाश की तरह इस्तमाल करना है, उसका लिंक भी दे रही हूँ, आप चेक कर लेन मैं तीनों का मेल दिखा रही हूँ यहाँ पर तीनों चीज़े स्किन के लिए बहुत ही बढ़िया हैं अगर आपको नहीं पसंद तो आप आयूर और बेसन का भी इस्तमाल कर सकते हो पर जैसा कि मेरा मेरा फेस में मैं जभी भी हेवी मेक अप करती हूँ तो नहीं निकलता मेक तो मैं आयूर का इस्तमाल करती हूँ फिर आयूर का इस्तमाल कर लेती हूँ यह अप मेरी स्किन को सौफ्ट बना देती हैं और इसके बाद बेसन का भी इस्तमाल कर लेती हूँ तो नैचरल रहता है और फेस पे कोई भी हार्मफूल केमिकल नहीं होता तो बहुत अच्छा ह आप जरूर ठ्राइ करो एथी मेरी 8 uses of eye-op cleansing milk comment box में जरूर बताना आपको कैसे अलगा है और आप कैसे इस्तमाल करते हो like कर देना अगर आपको पसंद आई है comment box में बिल्कुल भूलना मत कैसे आप इसको इस्तमाल करते हो और एक बात जाने से पहले अगर आपने खड़ीदा है ऐसा कोई product जो आप इस्तमाल नहीं करते laziness के बज़े से तो ऐसा कूछ container में रखो ताकि आपको आसानी हो इस्तमाल करने में मैंने मैं भी ऐसा करती हूँ इसलिए आपके साथ share किया ताकि आपको भी थोड़ा मदद मिल जाए छोटा मोड़ा टिप्स हैं पर जरूर काम की है कोशिश कर के देखो आप जरूर आपको फायदा भी होगा आप देखो कि आप बहुत सारी ऐसा है के हम इस्तमाल नहीं करते जस्त बीकाज वो बहुत परिशानी देती है हमें इस्तमाल करने के टाइम पर हमारी पास तना टाइम नहीं होता तो एथी मेरे आज की वीडियो उ झाल झाल झाल